चले बढ़ते राजधानी रायपुर की ओर, जहां कल बस्तर दौरे पर आएंगे pm modi, जनसभा को करेंगे संबोधित। बता दें बस्तर सीट पर पहले चरण में मतदान होना है। पीएम के दौरे को लेकर डिप्टी सीएम ने यहां पर कहा है, आपको बता दें डिप्टी सीएम Arun Sao ने कहा कि मिशन 11 में जुटी है भारतीय जनता पार्टी। pm modi का बस्तर आगमन हो रहा है। बस्तर के लोगों में उत्साह का माहौल है। pm modi को सुनने के लिए लोग उत्सुक हैं। सभी 11 सीटों पर भाजपा की जीत होगी, ऐसा डिप्टी सीएम ने कहा है।
प्रथम चरण का चुनाव जो है 19 अप्रैल को होना है और ऐसे में भारतीय जनता पार्टी और साथ ही कांग्रेस के जो तमाम दिग्गज है उनका छत्तीसगढ़ दौरा है। ऐसे में क्या कुछ स्थिति रहेगी, कितना असर उनके दौरों से पड़ेगा, हमारे साथ है डिप्टी सीएम Arun Sao, सीधे उनसे ही चर्चा करते हैं। सर, लगातार कई तमाम दिग्गजों का दौरा छत्तीसगढ़ होने वाला है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का भी दौरा है, किस प्रकार से दौरा रहेगा और कितना फायदा छत्तीसगढ़ की जनता को और लोकसभा चुनाव में हो सकता है?
दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता देश के प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी का बस्तर आगमन हो रहा है। हमारे प्रदेश में एकमात्र सीट बस्तर, जहां पर पहले चरण में मतदान होना है, उस एकमात्र सीट के लिए भी देश के यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी का बस्तर आगमन हो रहा है। बस्तर के लोगों में बहुत उत्साह का वातावरण है। बस्तर के लोग उस नेता को बहुत नजदीक से देखना और सुनना चाहते हैं जिसने एक आदिवासी समाज की बेटी को देश का राष्ट्रपति बनाया, आदिवासी समाज के मान सम्मान और गौरव को बढ़ाया, आदिवासी समाज, आदिवासी क्षेत्र के विकास के लिए योजना बनाकर जिसने काम किया है। पिछड़े वर्ग के लोग जिनकी तरक्की और बेहतरी के लिए पिछले 10 सालों में नरेंद्र मोदी जी ने अलग-अलग योजना बनाकर ऐतिहासिक और आ, काम किया है। इसलिए आम लोग उस नेता को देखने, नजदीक से देखने और सुनने के लिए बहुत उत्साहित हैं, लालायित हैं और इसलिए बस्तर आ, की उनकी सभा बहुत ऐतिहासिक और भव्य होने वाली है, जिसका लाभ पूरे प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा। मिशन 11, 11 की 11 सीट जीतने में ये बहुत मददगार होने वाला है, पूरे प्रदेश को इसका लाभ मिलेगा।